देश भर में जो बुलडोजर एक्शन चल रहा है कि किसी पर कोई अपराध का आरोप लगे और उसके मकान को जाकर गिरा दिया जाए, उस पर अब सुप्रीम कोर्ट की नजर पड़ गई है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है
क्या आप अभी भी माता पिता बनने का सपना देख रहे हैं? अपोलो फर्टिलिटी के साथ अपने माता पिता बनने का सपना पूरा करें। मुफ्त परामर्श के लिए double nine five three nine seven five six double one पर कॉल करें।
कि ऐसा करना गलत है, कानूनी प्रक्रिया का पालन होना चाहिए, जो नियम है उसका पालन करके ही एक्शन होना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि पूरे देश के लिए वो गाइडलाइंस बनाएगा, दिशा निर्देश तय करेगा। मामले में मुख्य याचिका जमीयत उलेमाए हिंद की है, जिसके वकील फारूक रशीद साहब हमारे साथ हैं। फारूक जी, सुप्रीम कोर्ट ने क्या बात कही है, मुख्य बात क्या है वो बताइए पहले।
आज सुप्रीम कोर्ट ने जो हमने आईए डाली थी, जो अभी हाल ही में दो घटना हुई थी उदयपुर और मध्य प्रदेश की, उसको संज्ञान लेते हुए हम लोगों ने फाइल किया था कि भाई यहाँ पे कानून का कोई पालन नहीं होता है, आप एफआईआर होती है अगले दिन जाके घर गिरा देते हैं, कहते हुए कि इलीगल कंस्ट्रक्शन है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि हम पैन इंडिया एक ऐसी गाइडलाइन देंगे, हम लोगों से सजेशन मांगा है, हम लोग सजेशन देंगे कि अगर किसी का घर इलीगल है, इंक्रोचमेंट है, तो उसको हटाने के लिए क्या-क्या कदम उठाने पड़ेंगे सरकार को। तो उसकी सुनवाई के लिए सत्रह तारीख को कोर्ट ने मैटर लगाया है।
यानी सीधे सीधे शब्दों में कहें तो सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को गलत माना है कि किसी पर कोई आरोप लग जाए, ठीक है आरोप है, आपराधिक आरोप है, जांच होगी, वो कार्रवाई होगी, मुकदमा चलेगा, अलग है, लेकिन अगले दिन उसके घर पे बुलडोजर पहुंच जाते हैं और उसे गिरा देते हैं, ताबड़तोड़ कार्रवाई कर दी जाती है, ये सही नहीं है और पूरी कानूनी प्रक्रिया का पालन करना चाहिए। क्या कानूनी प्रक्रिया होती है, आप लोग सुझाव भी देंगे। जहां तक मेरी जानकारी है कि म्युनिसिपैलिटी के दायरे में आता है ये और वो नोटिस करके जवाब, अपील, इसका मौका देते हैं, तो क्या प्रक्रिया होती है ये बताइए।
हमारा कहना था कि कहीं भी जो अभी भारत का नया कानून आया है और पुराना कानून में कहीं भी दंड प्रणाली में कोई ऐसी प्रावधान नहीं था कि अगर कोई एफआईआर किसी खिलाफ हो जाती, मुलजिम हो जाता है, अगर उसको सज़ा भी हो जाती तो उसका घर डेमोलिश नहीं कर सकते, आप उसको जेल भेज सकते हैं, लेकिन बदले की भावना से घर नहीं करते। अगर इलीगल कंस्ट्रक्शन है तो उसको आप नोटिस दीजिए, उसको सुनवाई दीजिए, उसको सुनवाई के बाद समय दीजिए अपील करने का, अपील में वो हार जाता है तो घर खाली करने का समय दीजिए। यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि एक कहा जाता है कि हमने इनको बहुत पहले नोटिस दिया था, वेकेट नहीं किया और फ़ौरन घर गिरा दिया जाता, उनको मौका नहीं दिया जाता। तो इसी पे कोर्ट ने हम लोगों से सजेशन मांगा है और पूरे भारतवर्ष में क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के डिफरेंट डिफरेंट लॉ है, तो सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि हमें एक ऐसी गाइडलाइन फ्रेम करेंगे जो पूरे भारतवर्ष में लागू होगी, जो इलीगल कंस्ट्रक्शन उसको रिमूव करने के लिए।
एक टिप्पणी आज बहुत चर्चा में है, जस्टिस के वी विश्वनाथन ने कहा कि अगर बेटे की गलती हो या लड़के की गलती हो तो उसकी सजा पिता को नहीं दे सकते हैं। ये किस संदर्भ में की गई टिप्पणी, जरा इसे बताइए।
ये उदयपुर का जो इंसिडेंट हुआ था, वहाँ एक किराएदार था, उसके बेटे ने एक हिंदू लड़के को चाकू मारा, उसके खिलाफ एफआईआर होती है और वो किराए पर रहते हैं, मकान मालिक का जाके घर गिरा दिया, मकान मालिक को कोई लेना देना नहीं था।
तो इस पर और टिप्पणी की गई कि अगर कोई किसी के खिलाफ क्रिमिनल ऑफेंस होता है तो आप घर नहीं गिरा सकते उसका। हमारा भी यही कहना था, कोर्ट ने भी ये माना कि ये गलत हो रहा है, इसीलिए गाइडलाइंस बनाने की मांग की है।
एक बात कोर्ट ने आज और साफ की कि ये जो प्रोटेक्शन देने के लिए वो कदम उठाने जा रहा है, इसमें कोई ऐसे कंस्ट्रक्शन को प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा जो रोड में बना दिया गया हो, जो कंप्लीटली अवैध हो, उसके बारे में ये नहीं है, ऐसा कहा है कोर्ट ने।
बिल्कुल कहा कोर्ट ने कि ये जो गाइडलाइंस होगी फॉलो होगी प्रॉपर, और ऐसा नहीं है कि इलीगल कंस्ट्रक्शन या रिलीजियस कंस्ट्रक्शन भी अगर इलीगल है तो उसको भी उसमें प्रोटेक्शन नहीं होगी।
सत्रह सितंबर को अगली सुनवाई।
बिल्कुल सत्रह सितंबर को सुनवाई के लिए कोर्ट ने रखा है।
तो जमीयत के वकील हमें बता रहे हैं कि सत्रह सितंबर को सुप्रीम कोर्ट अगली सुनवाई करेगा और जितने भी पक्ष हैं इस मामले में, जमीयत खुद है और कुछ और याचिकाकर्ता भी आए हैं अलग अलग याचिकाएं लेकर, उनसे कहा है कि वरिष्ठ वकील नचिकेता जोशी हैं, उनको अपने सुझाव सौंपें। वो सभी सुझाव जो हैं उन्हें सुप्रीम कोर्ट देखेगा, उन पर विचार करेगा और उन्हें आपस में मिलाकर एक दिशा निर्देश तय करेगा जो पूरे देश के लिए लागू होगा। यानी सिर्फ अपराध का आरोप लगते ही ताबड़तोड़ एक्शन हो जाना वो रुकेगा। उसके लिए जो प्रक्रिया है, नोटिस भेजना, नोटिस का जवाब पाना और जवाब पाने के बाद अपील का भी मौका देना अगर जवाब से संतुष्ट नहीं है नगर पालिका, तो ये सारी प्रक्रिया का पालन करना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट की मंशा यही है। आगे सुप्रीम कोर्ट पूरे देश के लिए लागू होने वाले गाइडलाइंस तय करेगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।